देखिए पठैत का कंठीदार पठैत है पूरा, और चोटी देख सकते हैं आप इसकी कितनी बड़ी, ये देख सकते हैं। एक और है दिल्ली कट मादिन जो मैंने बताया था, उस जोड़ की पट्टी है फ्रेंड्स। खूबसूरत नर है फ्रेंड्स, मुझे बहुत पसंद है kabutar मादिन का, उसका शौक कराता हूँ आप लोगों को। शाम का समय है और आप गंडे देख सकते हैं फ्रेंड्स।
हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ सब बढ़िया होंगे। फ्रेंड्स आज आप लोगों को एक बहुत अच्छा शौक कराने जा रहा हूँ। बहुत छोटा सा शौक है, दस बारह kabutar हैं, लेकिन नया शौक है फ्रेंड्स। और मेरे दोस्त ने वो शौक किया है, उसका नाम सचिन है। मॉल टाउन में सभी लोग नाम से तो जानते ही होंगे फ्रेंड्स। पीछे दरगाह मंदिर है, आप लोग देख सकते हैं, और नई ढाबली बनी है मेरे पीछे। आइए आप लोगों को पहले ढाबली दिखाता हूँ, फिर उसके कबूतरों का भी शौक कराता हूँ फ्रेंड्स। इसको शौक बहुत पुराना शौक है इसको कबूतरबाजी का, लेकिन पहली बार ये अपनी छत पे kabutar पाल पाया है। आइए आप लोगों को शौक कराता हूँ इनके कबूतरों का। फ्रेंड्स सबसे पहले आप लोग देख सकते हैं ढाबली, बिल्कुल नई ढाबली बनी हुई है और बहुत ही अच्छी ढाबली बनवाई है सचिन ने। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं दो इसमें पार्ट करें, एक पार्ट इसने बच्चे अंडे बच्चों के लिए कर रखा है ब्रीडिंग के लिए, और एक पार्ट जो कर रखा है वो उड़ाने वाले कबूतरों के लिए कर रखा है। अभी फ़िलहाल उड़ने वाले kabutar हैं नहीं फ्रेंड्स, जल्दी आएंगे। और आप लोगों को शौक करा देता हूँ सचिन के जो पेयर वाले kabutar हैं फ्रेंड्स, और बहुत ही अच्छे अच्छे kabutar हैं जो उसने पेयर में डाले हैं। सबसे पहले आपको सफ़ेदों का शौक कराता हूँ फ्रेंड्स। आप लोग देख सकते हैं ये सफ़ेद पेयर है, मादिन अंडों पर बैठी हुई है, नर बराबर में बैठा हुआ है। बहुत ही प्यारा जोड़ा है फ्रेंड्स। आप लोग बताइए कैसा लग रहा है आप लोगों को ये जोड़ा। नर जो है ये नली बंद है, यानी कि जो उसके पैर हैं उस पर हल्के हल्के बाल हैं, और मादिन बिल्कुल साफ़ सुथरी है फ्रेंड्स। अंडे दे रखे हैं मादिन ने और अंडों पे बैठी हुई है फ्रेंड्स। इसके अलावा एक पेयर है इनके पास है जो मैं आप लोगों को दिखाने जा रहा हूँ, वो है पठैत का पेयर। फ्रेंड्स देख सकते हैं कितना खूबसूरत पठैत का पेयर है, कंठीदार है पूरे। और ये फ्रेंड्स ओरिजिनल पठैत हैं, आप रंग पे ना जाइए, नस्ल के फ्रेंड्स ये ओरिजिनल पठैत हैं। आप लोग इनकी आंखों का भी शौक कर सकते हैं, और अभी बाहर निकाल के भी आप लोगों को शौक कराता हूँ इनकी आंखों का। फ्रेंड्स ये थोड़े से खैरे में आ गए हैं, लेकिन ये ओरिजिनल नस्ल के ओरिजिनल पठैत हैं फ्रेंड्स, चोटीदार। और इसके अलावा फ्रेंड्स एक पेयर और है, ये है दिल्ली कट लालबंद, जो कि सोनीपत लालबंद भी कहते हैं कुछ लोग। नर जो है वो दिल्ली कटों में लालबंदों में, और मादिन जो है वो हल्की सी वाइट बार में, मतलब एग्जैक्टली बिल्कुल ओरिजिनल नहीं है, लेकिन थोड़ा सा रंग उसका वाइट बार में है। अभी आप लोगों को इनका हाथ में पकड़ के भी शौक कराता हूँ फ्रेंड्स। इसके अलावा फ्रेंड्स दो kabutar और हैं। एक ये पठैत नर है फ्रेंड्स, ये नर सेल करा जाएगा, इसको हटा देंगे क्योंकि जैसा भी यहाँ पे रखना है वो मुझी को देखना है, तो मैं ये kabutar हटा दूंगा पठैत। ये भी ओरिजिनल पठैत है, बन भी जाएगा फ्रेंड्स, इन्हीं के साथ का पट्टा है। ये तीनों एक ही जोल के पट्टे हैं। हमारे गंगापुर में संजय भाई रहते हैं, ये उनके घर की नस्ल है फ्रेंड। और साथ में जो दिल्ली का लालबंद मादिन है फ्रेंड्स, ये इस वाले जोड़ की पट्टी है फ्रेंड्स। ये जो जोड़ा है दिल्ली कट, इसी की पट्टी है फ्रेंड्स, क्योंकि अभी इसके लिए नर नहीं है हमारे पास, तो ये इससे जोड़ खा गई है पटैस से, तो हमने इसको ऐसे ही लगा रहने दिया, अभी इसको अलग नहीं करा है फ्रेंड्स। इसमें जो बना रखे हैं ब्रीडिंग सेटअप के लिए खाँचे वो लगभग लगभग इसमें छः बने हुए हैं और ऊपर जो जगह खाली है आने वाले समय में इसमें भी बनाएंगे और अच्छे अच्छे पेयर्स इसमें डालेंगे जिसकी ब्रीडिंग हम लोग कराएंगे और घर के बच्चे उड़ाएंगे। फिलहाल फ्रेंड्स इसके अलावा एक पेयर और है, इसका भी आप लोगों को शौक करा देता हूँ। ये देख सकते हैं आप, ये बहुत ही प्यारा पेयर है फ्रेंड्स, मुझे ये पेयर बहुत पसंद है। आप बसरे जो होते हैं फ्रेंड्स वो हैं। आप नर देख सकते हैं कितना खूबसूरत नर है फ्रेंड्स, बहुत ही खूबसूरत नर है फ्रेंड्स। इसने भी अंडे दे दिए हैं और इनको फ्रेंड्स अलग इसलिए रख रखा है, ये सारे जोड़े को मार रहे हैं, जितने भी यहाँ पे पेयर हैं उन सबको मारता है ये नर, इसलिए थोड़ा इसे अलग रख रखा है इस जोड़ को अभी, क्योंकि हम लोगों ने अभी उड़ने वाले kabutar नहीं डाले हैं तो इस जोड़े को याली जगह दे रखी है। वैसे फ्रेंड्स इसमें हम लोग बहुत ही जल्दी पदवासे लगाने वाले हैं। ओके फ्रेंड्स, कोशिश हम लोग की ये है कहीं से अगर तीस पैंतीस कबूतरों की लड़ती हुई टुकड़ी मिलेगी तो फ्रेंड्स इसमें छोड़ेंगे, जिससे जो पट्टे हमारे निकलेंगे हम उनको सेट करेंगे फ्रेंड्स। आइए फ्रेंड्स आप लोगों को शौक करा देता हूँ एक एक kabutar का हाथ में पकड़ा के।
लोगों को शौक कराता हूँ। देखिए पठैत का कंठीदार पठैत है पूरा, और चोटी देख सकते हैं आप इसकी कितनी बढ़िया चोटी है फ्रेंड्स। पास से दिखाऊंगा, पास से दिखाते मैं कहूँगा। और चोटी आप लोग देख सकते हैं कितनी प्यारी है। और आंखें देखिए फ्रेंड्स, ये हैं आंखें, ओरिजिनल पठैत की आंखें आप लोग देख सकते हैं कितनी प्यारी हैं। नस्ल का फ्रेंड्स ओरिजिनल है, बस थोड़ा सा खुल गया है kabutar जैसे कि पकड़ने की वजह से, और वैसे स्लेटी पठैत है, बहुत ही अच्छा पठैत है फ्रेंड्स। यही है कि जहाँ से पर खिंच गया वहाँ से खुल गया। वैसे kabutar बहुत अच्छा है, ओरिजिनल पठैत है, आप लोग इसका शौक कर सकते हैं। ये फ्रेंड्स नर है और आप ये मादिन है, ये अच्छा फ्रेंड्स ये मादिन है और आप लोगों को नर का शौक कराता हूँ फ्रेंड्स।
मादिन है।
दोनों एक से हैं तो थोड़ा सा कंफ्यूजन था, और आप लोगों को नर का शौक कराता हूँ फ्रेंड्स। ये देखिए, ये फ्रेंड्स नर है, ये भी स्लेटी है और आप इसका शौक कर सकते हैं। ओरिजिनल पठैत फ्रेंड्स, आंखें देख सकते हैं कितनी प्यारी हैं और चोटी भी इसकी बहुत ही अच्छी है। ये भी फ्रेंड्स कंठीदार है और ये नहीं खुला है फ्रेंड्स, ये बिल्कुल बंद है, आप देख सकते हैं। पूरी कंठी भी है इसकी, थोड़ा से पर साफ होंगे ये ठीक हो जाएंगे। हमारे सचिन भाई नए हैं अभी कबूतरबाजी में, इन्हें नहीं पता है, मेरे यहाँ होते तो मैं साफ़ कर चुका होता इसे। और फ्रेंड्स बाकी ये बन भी जाएगा, अभी कुरीच में है इसलिए थोड़ा सा पर अजीब से लग रहा है इसके, और ये बन के बहुत सुंदर लगेगा फ्रेंड्स। आने वाले समय में आप लोगों को इसका शौक करूँगा जब इसके गंडेदार बना लूँगा इसे। ये देख सकते हैं आप, जो मैं कह रहा था वाइट बार पे मेल है मादिन का, उसका शौक कराता हूँ आप लोगों को। शाम का समय है और आप गंडे देख सकते हैं फ्रेंड्स इसके कितने खूबसूरत गंडे हैं फ्रेंड्स, बहुत ही सुंदर कबूतरी है। आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा आप लोगों को ये मादिन कैसी लगी फ्रेंड्स। और ये हमारा जो जोड़ा है ये अमरोहा से ही आया हुआ है, बब्बन भाई के यहाँ से, और आप देख सकते हैं मादिन कितनी प्यारी है। वैसे फ्रेंड्स ये बब्बन भाई के यहाँ से डायरेक्ट यहाँ नहीं आया, ये हमारे भैया के यहाँ आया था, रिंकू भैया के यहाँ, और रिंकू भैया ने हमारे शौक़ ख़त्म किया तो उनके kabutar मैंने यहाँ सचिन भाई को दिलाए हैं। आप देख सकते हैं कितना प्यारा मादिन है ये, बहुत ही खूबसूरत। और इसके नर का आप लोगों को शौक़ कराता हूँ फ्रेंड्स।
ये फ्रेंड्स नर है इस मादिन का, आप इसका भी शौक कर सकते हैं, कितना प्यारा नर है। और इसके गंडे देख सकते हैं। ये फ्रेंड्स दिल्ली कट में आ रहा है, ये वाइट बार में नहीं आता है, दिल्ली कट में है फ्रेंड्स, क्योंकि इसके जो गंडे हैं ये हल्के से ऑरेंज से हैं। और आप इस kabutar का भी शौक कर सकते हैं, कितना प्यारा kabutar है फ्रेंड्स। ये एक दिल्ली कट का जोड़ है। ये देख सकते हैं एक और है दिल्ली कट मादिन जो मैंने बताया था, उस जोड़ की पट्टी है फ्रेंड्स। आप इसका भी शौक कर सकते हैं, इसके गंडे देख सकते हैं, बहुत ही प्यारे हैं फ्रेंड्स। धूप में बिल्कुल वाइट हो जाते हैं गंडे। आप इसे वाइट बार या दिल्ली कट जो भी कहें, मेरे को बहुत ज़्यादा नॉलेज नहीं है दिल्ली कटों की या लाल बंधनों की, लेकिन बहुत ही सुंदर है ये मादिन भी फ्रेंड्स। इसके लिए अभी हमारे पास नर नहीं है तो इसका जोड़ हमने पटहत से लगा रखा है, लेकिन इसके लिए तलाश है एक नर की फ्रेंड्स। जैसे ही नर मिलेगा इसको जोड़ में डालेंगे। और फ्रेंड्स जो नर इससे पटहत लगा हुआ है उसको हम हटाएंगे। आप लोगों को शौक कराता हूँ इस पटहत नर का। इसको फ्रेंड्स बनाया नहीं गया है अभी तक बिल्कुल भी। आप देख सकते हैं इसकी आँखें और चोटीदार है ये भी, और इसको बनाया नहीं है फ्रेंड्स, ये पूरी तरीके से बंद है, इस पर कहीं भी एक भी सफ़ेद पर नहीं है, आप लोग देख सकते हैं। इसको बनाएंगे तो ये बहुत ही खूबसूरत लगेगा फ्रेंड्स, बहुत ही प्यारा kabutar है, आप देख सकते हैं। लेकिन हम इस kabutar को रखेंगे नहीं, इसे हमें सेल करना है क्योंकि हम पे पठैत मादिन नहीं है, ये नर है और हम पे दिल्ली कट मादिन पड़ी है, हम उसके लिए नर लेके आएंगे और इसको फ्रेंड्स हम सेल करेंगे। किसी भाई को अगर ज़रूरत हो तो मेरे को ज़रूर बताएं, मैं फ्रेंड्स इस नर को सेल कर दूँगा। बाकी फ्रेंड्स आप लोगों को दिखाने जा रहा हूँ बसरा, सफ़ेद बसरा, और बहुत ही खूबसूरत नर है फ्रेंड्स, मुझे बहुत पसंद है ये kabutar. आप देख सकते हैं पूरा का पूरा वाइट kabutar है, कहीं भी एक भी पर इसके काला नहीं है। और आपको इसकी नस्ल दिखा देता हूँ फ्रेंड्स। ये बसरा है और आप देख सकते हैं लंबे चेहरे का है, बहुत ही प्यारा kabutar है फ्रेंड्स। और ये kabutar फ्रेंड्स हम लोगों ने ख़रीदा था रिठौरा से, पेयर ख़रीदा था, लेकिन इसकी मादिन अच्छी नहीं थी तो हमने पेयर चेंज कराया इसका। और इससे जो मादिन लगाई है उसका भी आप लोगों को शौक कराता हूँ। वो मादिन फ्रेंड्स जो लगाई है इससे वो आगरा से लाया हूँ मैं। आगरा से फ्रेंड्स मैं kabutar लाया था अभी मार्च में, तो उसमें एक सफ़ेद मादिन फ्रेंड्स मेरे पास थी, आप देख सकते हैं ये मादिन है वो। और मैंने इस बसरे से ये मादिन लगाई है। ये मादिन भी बहुत अच्छी है फ्रेंड्स, नर की टक्कर की नहीं है लेकिन कबूतरी बहुत अच्छी है फ्रेंड्स ये। और इसका एक पेयर ये लगाया है, एक पेयर और है हमारे पास ये सफ़ेदों का, बसरों का फ्रेंड्स। ये जो है ये मादिन है, ये हमारी पकड़ी हुई मादिन है फ्रेंड्स। ये जीता भाई हमारे जो मॉल टाउन में, उन्हीं की छत पे पकड़ी गई थी ये मादिन, और सचिन ने ही पकड़ी थी ये कबूतरी जाड़ों के समय पे, पुरानी आड़ी की निकली हुई है। लेकिन फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हैं कबूतरी बहुत अच्छी है, ये भी बहुत ही प्यारी कबूतरी है, नस्ल की भी अच्छी है कबूतरी और बहुत ही सुंदर है, वाइट एकदम। और इसका जो फ्रेंड्स नर है आपको उसका भी शौक करा देता हूँ। ये फ्रेंड्स भैया के यहाँ, रिंकू भैया के घर का पट्ठा है, इसका जो बाप था वो मर गया फ्रेंड्स। बाकी
<laughs> Sachin की वजह से मर गया। और आप देख सकते हैं ये बिल्कुल अपने डिट्टो अपने बाप के ऊपर गया है। बहुत ही खूबसूरत नर है फ्रेंड ये भी। और इसका जोड़ा एक लास्ट जोड़ा था जो सफ़ेद का लगा हुआ है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स जैसे कि मैंने आज आप लोगों को शौक़ कराया अपने सचिन के यहाँ का, जो कि बिल्कुल नया शौक़ है, इसने अभी शुरू करा है। और जो kabutar मुझे पसंद थे वो डाले हैं हम लोगों ने पेयर में। अभी पेयर ही डाले हैं फ्रेंड्स, तीस पैंतीस kabutar लड़ते हुए लाने की हम लोगों की योजना है एक तरीके की। हम लोग लेके आएंगे सितंबर के आसपास। अगर कोई बिक रहा हो तो मेरे को कमेंट करके बताइएगा। अच्छे kabutar चाहिए फ्रेंड्स, लड़ते हुए चाहिए, बढ़िया kabutar होने चाहिए, सवच परे हों या कटरंगे हों, जैसे भी हों, लेकिन लड़ते हुए kabutar अच्छे चाहिए, तीस पैंतीस। और फ्रेंड्स एक kabutar जो मैंने आप लोगों को दिखाया पटैत, वो सेल करना है इसमें से। बाकी आप लोगों को शौक कराया, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आप लोगों को ये छोटा सा शौक कैसा लगा। ये बिल्कुल नया शौक है फ्रेंड्स, इसे एक महीना भी नहीं हुआ है अभी शुरू हुए, और देखते हैं ये शौक कहाँ तक जाता है फ्रेंड्स। बाकी फ्रेंड्स आज की वीडियो आप लोगों को कैसी है कमेंट करके ज़रूर बताइए, लाइक शेयर कमेंट करते रहिए। मेरे channel A S pet world को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ में बेल आइकन प्रेस करिए, इससे आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहेगी। Thank you friends.